मैं डॉक्टर दिव्या सुरेंद्रन, वैज्ञानिक डी, मौसम केंद्र भोपाल। प्रदेश के मौसम के बारे में देखा गया तो पिछले चौबीस घंटों में मध्य प्रदेश के कुछ जगहों में बारिश और थंडरस्टॉर्म दर्ज किया है। वेस्ट एमपी में आइसोलेटेड बारिश हुआ है। उन्नीस स्टेशन से डिस्ट्रिक्ट से थंडरस्टॉर्म रिपोर्ट हुआ। सबसे अधिकतम सबसे ज़्यादा बारिश हुआ राजगढ़ में एक सौ नौ मिलीमीटर। दो स्टेशन से हेवी रेनफॉल का रिपोर्ट है। और ईस्ट एमपी में भी आइसोलेटेड बारिश दर्ज किया है। सत्रह डिस्ट्रिक्ट से थंडरस्टॉर्म दर्ज किया है। सबसे ज़्यादा बारिश हुआ सिवनी डिस्ट्रिक्ट में अड़तालीस मिलीमीटर। और टेम्परेचर देखा गया तो प्रदेश की काफ़ी रीजन में टेम्परेचर थोड़ा एबव नॉर्मल थे। वेस्ट एमपी में राजगढ़ में सैंतीस पॉइंट सात डिग्री रिपोर्ट हुआ। ईस्ट एमपी में निवारी में उनतालीस पॉइंट पाँच डिग्री रिपोर्ट हुआ था। और अभी के सिस्टम के बारे में देखा गया तो मानसून ट्रफ अभी और थोड़ा ऊपर शिफ्ट हो गया है। सेंट्रल इंडिया से अभी और ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया है। और जो भी सिस्टम्स कल था north west Rajasthan north east Rajasthan में, वो भी अभी लेस मार्क किया है। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं वेस्ट एमपी में अभी एक्चुअली थोड़ा सा एक्टिविटी कम हुआ है मानसून ट्रफ का पोजीशन ऊपर होने की वजह से, बट कन्वेक्टिव एक्टिविटीज़ का काफ़ी चांसेस है आने वाले दिनों में। तो ये कंडीशन के हिसाब से हमने फोरकास्ट और चेतावनी जारी किया। एक्चुअली uh, डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ा कम हो रही है। ज़्यादातर डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में है। पन्ना, दमोह, सतना, मैहर, ये नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में मेनी टू मोस्ट प्लेसेस में बारिश का चांसेस है। बाकी सब रीजन में few to many isolated to few places में बारिश का चांसेस है। और आज हमने heavy rainfall warning specially north east district के लिए दिया है। और वेस्ट में शिवपुरी और अशोकनगर में भी आइसोलेटेड हेवी रेनफॉल का चांसेस है। बाकी सारे डिस्ट्रिक्ट्स में थंडरस्टॉर्म का चांसेस है। और कल के लिए देखा गया तो भी ज़्यादातर एक्टिविटी नॉर्थ ईस्ट रीजन में, जैसे पन्ना, सतना, मैहर ये रीजन में ज़्यादा एक्टिविटी रहेगा। बाकी रीजन में actually isolated to few places में बारिश होने का चांसेस है। और हेवी रेनफॉल का भी चांसेस वेस्ट एमपी में शिवपुरी, अशोकनगर नॉर्दर्न साइड में चांसेस है। और ईस्ट में देखा गया तो Panna, Satna, Rewa north eastern side में आइसोलेटेड प्लेसेस में हेवी रेनफॉल का चांसेस है। सागर और बैतूल में भी आइसोलेटेड हेवी रेनफॉल का चांसेस है। बाकी सारे डिस्ट्रिक्ट्स में थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी चलेगा। और थर्टीन को तेरह तारीख देखा गया तो distribution almost few isolated to few places तक बारिश होने का चांसेस है सारे डिस्ट्रिक्ट में। और साथ साथ थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी भी रहेगा। साउथ ईस्ट डिस्ट्रिक्ट जैसे सिवनी, मंडला, डिंडोरी, कटनी ये रीजन में आइसोलेटेड प्लेसेस में हेवी रेनफॉल का चांसेस है। और चौदह तारीख को डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ा बढ़ रहे, साउदर्न साइड में मेनी टू मोस्ट प्लेसेस में बारिश का चांसेस है और बाकी सब रीजन में फ्यू टू मेनी प्लेसेस में चांसेस है। और हेवी रेनफॉल का भी वार्निंग चौदह तारीख को देखा गया तो सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स में, सदर्न साइड में पांडुरना, छिंदवाड़ा, खंडवा खंडवा हरदा ये कुछ रीजन में आइसोलेटेड हेवी रेनफॉल का चांसेस है। अभी की स्थिति में एक्चुअली लोकल लेवल कन्वेक्शन काफ़ी ज़्यादा होने का चांसेस है, इसलिए इवनिंग शावर्स और थंडरस्टॉर्म का चांसेस ज़्यादा रहेगा। इसलिए बिजली गिरने से भी बिजली गिरने का भी चांसेस है, उससे बच के रहना भी इम्पोर्टेंट है। और मैक्सिमम टेम्परेचर भी हल्के से ऊपर चल रहे है, इसलिए थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का डिस्कम्फर्ट फील फील होने का चांसेस है अभी आज से एक दो दिन में। Thank you.